डियर माय फ्रेंड्स, आज कुछ इंटरेस्टिंग बात बोलने वाला हूँ, थोड़ा ऑप्शन में प्लस स्टॉक में भी। तो हम लोग चलो बाद में शुरू करते हैं। अभी देखो एनालिसिस क्या था, पर्टिकुलर स्ट्राइक और कैसा, मतलब आप लोग को मैं ट्रेड तो नहीं बता सकता, मतलब एक्सपीरियंस का साथ बोल सकता है। देखो यहाँ पे ऑलमोस्ट मैंने आप लोग को टेलीग्राम दे दिया है, ठीक है, और मैं सौ सौ के ट्रेड कर रहा हूँ, जो ऑलमोस्ट मैंने यहाँ पे आपको सवेरे का ही HDFC bank दे दिया। हम ऑलमोस्ट यहाँ पे चेक कर सकते हैं टेलीग्राम आके, हर टाइम मैं नहीं देता क्योंकि जब सेल इंटरडे बोला दस बज के चौदह मिनट एग्जीक्यूट की ग्यारह बज के, मतलब कहीं करीब एक घंटा होगा शायद इसमें। आ, तो उसके बाद HDFC bank इसमें क्यों दे रहा हूँ मैं, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड बुलिश था और मैं लाग रहा है नीचे आ गया, लागने से कुछ नहीं होता, फिर भी स्टॉप लॉस वहाँ पे है और प्रॉफिट कहीं ना कहीं यहाँ पे, क्योंकि इतना बड़ा सेकेंड टारगेट था तो क्वांटिटी भी ज़्यादा नहीं था, सौ सौ के कर रहा था। उसके बाद बुक your profit दे दिया। फिर मैंने क्या किया, आप लोग को यहाँ पे मैसेज दिया, देख सकते हैं मैसेज क्या था। यहाँ पे टाइम देखो बारह बज के एक मिनट, ठीक है। यहाँ पे प्राइस चल रहा था उस टाइम, मैं ऑलमोस्ट, क्योंकि मैं किस रीज़न से वो दिया था बता रहा हूँ। ये स्ट्राइक प्राइस था कौन सा है, ये यहाँ पे देखो four forty two thousand two forty three thousand two hundred, यहाँ पे देख लेना, वहाँ पे भी जाके दिखाएंगे। तो उसका प्रीमियम कितना था, नाइनटीन नाइनटीन रुपीज़ प्रीमियम था, ठीक है। तो यहाँ पे गया, यहाँ पे मैं लिख दिया हीरो टू ज़ीरो, यहाँ पे ऑलमोस्ट लिख दिया hero to zero, but one thirty afternoon price activity, मतलब वन थर्टी के बाद ही प्राइस का बाय कर सकते हैं, मतलब एट द मनी जब होगा, जब स्पाई आ जाएगा तो हम लोग उसको बाद यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक में भी दिया, क्योंकि आईसीआईसीआई एक मेजर सपोर्ट ले रहा था नीचे, तो आईसीआईसीआई ब्रेकआउट और HDFC भी ब्रेक डाउन, मतलब सबका सब ब्रेक डाउन हो रहा था, इसलिए एक स्पाइक आने का तो ऑलमोस्ट वो जो रिस्पेक्ट कर रहा था वही हुआ। मतलब यहाँ से चल रहा था उस टाइम, उस टाइम बोले तो यहाँ पे देख सकते हैं HDFC बोला यहाँ पे ऑलमोस्ट यहाँ पे चल रहा है, राइट। तो वहाँ से क्या हुआ, एक स्पाइक मारा है ये वाला, देखो अभी चल रहा है जो स्पाइक मारा। तो यहाँ पे क्या हुआ, प्रीमियम को, ये जो प्रीमियम कितना था, जहाँ पे नाइनटीन रुपीज़ प्रीमियम था वो हंड्रेड रुपीज़ भी क्रॉस हुआ। नाइनटीन रुपीज़ प्रीमियम कब था, जब मैं बारह बजे दिया, उसके बाद एक बजे का पहला, मतलब उस दिन क्या बताऊँ आपको, यहाँ पे टेन सेकेंड, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट ही पकड़ लो, एक मिनट में हमको स्पाई मारा हंड्रेड रुपीज़ का, मतलब एट रुपीज़ का प्रीमियम हंड्रेड रुपीज़, मतलब एक मिनट में क्या बताऊँ।
तो इस तरह से होता नहीं, मतलब शार्प फॉल जिसको बोलता है आज तो ऐसा ही होता है। तो ऑलमोस्ट अभी भी चल रहा है, देखो अभी भी चल रहा है, मतलब उस प्रीमियम को बढ़ा सकता है। कितना बड़ा प्रीमियम है, कितना बड़ा प्रॉफिट। ऑलमोस्ट प्रीमियम का यहाँ पे जाऊँगा मैं, बाय करते भी नहीं क्या, ये कौन सा है, चलो कोई बात नहीं। यहाँ पे देख सकते हो ऑलमोस्ट यहाँ पे प्रीमियम मैंने क्या किया देखो जीरो पॉइंट फिफ्टीन लगा के रख दिया, ऑर्डर में प्लेस करके भी नहीं किया, क्योंकि एट, एट रुपीज़ प्रीमियम ज़्यादातर क्या होता है, ज़ीरो ही होता है, ठीक है, ज़ीरो ही होता है। मगर इस तरह से मार्केट में क्या होता है, इस तरह से मार्केट में यही होता है। स्पाई आया वो आठ रुपये से ही एक रुपये भी, एक दिन में बता रहा हूँ आपको, एक दिन में क्या किया, एक रुपये तीस पैसे का प्रीमियम मैंने सत्तर रुपये में बेचा, उस दिन के याद है मुझे। तो ये, ये किसका रीज़न से, ये ठीक बता रहा हूँ आपको, ये हंड्रेड थ्री हो गया है। प्रीमियम था कितना, आठ रुपया, मैं वीडियो में रखा है, प्ले बटन में जाके देख सकते हैं। पाँच रुपये का प्रीमियम कभी कभी तीस रुपये में हो जाता है, मगर इस तरह से मोमेंट आना बोले तो होता नहीं, अक्सर हो जाता है कभी कभी, क्योंकि मोमेंट इस तरह के। देखो आठ रुपये का प्रीमियम एक सौ तीन रुपये चल रहा है फ़िलहाल, तो कितना मतलब ज़्यादा मुनाफा है। मगर बाई किस रीज़न से करना मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे बाई करना कब, देखो बाय, बाई क्यों करना, देखो बाई तभी करा जाता है जहाँ पे आप लोग क्या करता है, Options selling में इस स्ट्राइक पकड़ेंगे तो यहाँ पे साइड बेस चले तो ठीक है Options selling का, तो Options selling का अलग बात है। तो Options Seller के लिए ये है एक Options Seller के लिए बाइंग करना इस लेवल ब्रेकआउट, मगर ऐसा ब्रेकआउट ट्रेड में यहाँ पे मिलेगा नहीं। इतना स्पाई मारा है, मतलब क्या बोलो, किस लिए मारा है, वही दो रीज़न है। दो रीज़न क्या है, देखो रीज़न क्या है, एक है पंद्रह, पंद्रह होगा इतना, मतलब मैं भी होल्ड करता, मैं भी थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड हो जाता मेरा प्रॉफिट, ठीक है। तो इतना देखो स्पाई मार रहा है ऑलरेडी। मैं HDFC बैंक थोड़ा बहुत था, अब दूसरा में चल रहा है, वो नहीं देखा था मैं आप लोग। फिर क्या किया, आई सी आई सी बैंक में दस परसेंट था, अभी चौदह परसेंट हो गया। ये समझो ऐसा होता नहीं है, मतलब हो जाता है इस तरह से। देखो इसीलिए मैं स्पाई मारा, क्योंकि HDFC bank रजिस्टर मतलब सपोर्ट, सॉरी सपोर्ट तोड़ा और आई सी आई सी बैंक में सपोर्ट तोड़ा, तो दोनों बैंक के अगर हैवी बैंक है मतलब फिफ्टी परसेंट लेके चले जाएगा। उसके बाद कोटक बैंक भी साथ में लेके आया, उसमें तो क्या किया, तीन बैंक अगर एक साथ में झटका मारे तो कौन रुकेगा, मतलब Bank Nifty को नहीं रुक सकता है। तो ऑलमोस्ट इसलिए एक्सिस बैंक का घंटा उलाएगा वो, एक्सिस बैंक, एच डी बैंक, ये तीनों बैंक मिल के भी इसको ही तीन बैंक मतलब क्या बताओ, ठीक है। मेन जो तीन बैंक है वही मतलब झटका मार रहा है, तो ऑटोमेटिक ऑलमोस्ट प्रॉफिट है। इसीलिए मैंने बोला वन थर्टी के बाद एक स्पाई आएगा, तो वही हुआ वन थर्टी, ठीक है। अभी उसका प्रीमियम कितना होगा, अभी प्रीमियम हो रहा है नाइन्टी सिक्स, उस क्योंकि ये प्रीमियम ज़ीरो हो सकता है अभी कभी होगा जब forty three thousand two hundred का ऊपर रहेगा, जब तक टू हंड्रेड का नीचे है, ठीक है, तो ये प्रीमियम कभी ज़ीरो नहीं हो सकता है जब तक यहाँ पे है। तो ऑलमोस्ट ऑप्शन बाइंग में क्या होता है, देखो आना प्रोडक्ट से बाय करके चले जाना। अब मेन रीज़न क्या है मालूम है, उस टाइम को प्रीमियम कितना था यहाँ का, इसे नहीं समझ में आएगा आप लोग को, इसमें जाके समझाएंगे। अरे कौन सा यार अकाउंट का अकाउंट ज़्यादा आए तो इधर उधर हो रहा है। यहाँ पे Bank Nifty है, ये स्ट्राइक प्राइस राइट। तो अभी क्या है देखो forty three thousand two hundred का स्ट्राइक में इसका आठ रुपये प्रीमियम था। आठ रुपये प्रीमियम में Options Seller यहाँ पर रहता ही नहीं है, ठीक है। अगर आठ रुपया अगर स्पाइक कब मारता है, forty three thousand three hundred, forty three thousand four hundred में था, तो उसके बाद था ये स्ट्राइक में ज़्यादा था, मतलब समझ लो ना फोर्टी थ्री थाउजेंड में जो आदमी ऑप्शन सेल करके गया उसका व्यू था मार्केट ऊपर जाएगा, राइट। तो वो क्या होगा, इस स्ट्राइक का प्राइस का जब उसमें थर्टी फोर्टी रुपीज़ था तो भी Options Seller रहता वहाँ पे, तो थर्टी फोर्टी रुपीज़ रहता तभी ऑप्शन, उससे कम किया तो थर्टी रुपीज़ में Options Seller आपसे एग्जीक्यूट कर देगा जो बड़ा बड़ा इन्वेस्टर है। तो अगर कोई हैवी क्वांटिटी हुआ इसका क्या होता, पंच मारेगा, मतलब इसका सपोज अगर पानी में जो पानी मतलब जा रहा है उसका मिट्टी लगा दिया बीच में, तो अगर वो थोड़ा सा भी मतलब कुछ होगा बीच में से पूरा लेके एक साथ में चले जाएगा। तो उसका मतलब यह हुआ यहाँ पर स्टॉप लॉस ट्रिगर होगा, तो एक स्पाइक मारा कितना हंड्रेड में चले गया। इसका बाजू में कौन है, ये वाला है। तो एक स्पाइक में मतलब उस दिन वन मिनट में इतने स्पाइक मारा, क्या बताओ हंड्रेड रुपये चले गया। तो इस तरह से होता है ऑप्शन बायर में क्या होता है, आपको एक्सपायरी डे में थर्टी रुपीज़ प्रीमियम उससे ज़्यादा कभी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वो होने वाला ही है ज़ीरो, ठीक है। एट द मनी से हंड्रेड टू हंड्रेड का बीच में ही रहना। अगर उसमें वन थर्टी वन फिफ्टी मतलब एक डेढ़ बजे का अंदर जो भी ट्रेड इनिशिएट करना, उसके बाद आपको ट्रेड लेना नहीं, ठीक है। तो उतना स्पाइक मान मानेगा नहीं, तो उसके लिए ना आपको चार्ट, वही चार्ट वेरी इंपॉर्टेंट है। समझ गया मेरे बात कैसे क्या नहीं, मतलब मैं बोल रहा हूँ जहाँ पे Options Seller का स्टॉप लॉस खा जा रहा है तो उस स्ट्राइक प्राइस में एक स्पाइक मारेगा ज़रूर हंड्रेड एंड टेन परसेंट, ठीक है। तो हमको क्या करना, एक्चुअली जितना भी देख रहा है यहाँ पे क्या किया, पूरा का पूरा स्टॉप लॉस जितना भी स्ट्राइक प्राइस मतलब जो भी आदमी था यहाँ पे उसका स्टॉप लॉस ऑटोमेटिक ट्रिगर होगा है, ठीक है। तो उसका वजह से कि ना एक स्पाइक आया तो इसका वजह से तीनों मेजर तीनों बैंक भी नीचे आ रहा है। तो ये बात समझना, पैसा भला ही ट्रेड ना लो नहीं हो, मगर देखो मार्केट को देख के अपन उसका देख के देख के साइकोलॉजी आ जाएगा। अगर ये स्ट्राइक प्राइस ज़ीरो भी हो सकता है क्योंकि forty three thousand two hundred इसके ऊपर रहेगा तो भी आसपास रहे तो भी वो थोड़ा आगे एक पॉइंट भी ऊपर है तो प्रीमियम जीरो हो जाएगा। ऑप्शन बाइंग में ज़ीरो हो जाता है, Options Seller के लिए अभी भी प्रॉफिट बना सकता है वो, ठीक है। उस स्ट्राइक को भी हाई वॉलेटिलिटी शॉर्ट करेगा, टॉप प्राइस में Sell करेगा, विद इन टेन मिनट में भी वो कैप्चर कर सकते हैं thirty point forty point option seller, क्योंकि टॉप प्राइस में बीट लगा के रखना, मार्केट प्राइस यही एंट्री करेगा उसमें ट्रिगर हो जाएगा नीचे ऑटोमेटिक उसको बीस तीस रुपये प्रॉफिट लॉस दिखाएगा, जिसका काम है को था आई वी आई वी इस टाइम में फ़ायदा किसको हो रहा है, Options Seller को, ठीक है। अब उस टाइम में किसका फ़ायदा हो रहा है, ऑप्शन बायर को। तो इस मतलब एक साइकोलॉजी है इसका अंदर, अगर इस तरह से भी करेगा ना आप तो भी आपको समझ में आ जाएगा, मतलब जहाँ एक ही कैंडल में आपको Buy Sell हो जाएगा। तो इसका मेन क्या है, प्राइस एक्टिविटी समझना आप लोग, ठीक है। और मैंने इसका वीडियो के अंदर और एक बात बताएंगे, अगर किसी को अगर इन्वेस्टिंग कर रहा है, ठीक है, इधर भी आप Buy Sell कर रहे हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, ये कौन सा है, ये जीरो वाला है, जीरो दहा, ये हमारा फायर वाला चला जाना हमारा। अभी Sharekhan छोड़ो, स्टॉक का अपडेट आया, अभी का स्ट्राइक प्राइस इसको देखो फिफ्टी टू हो गया, मतलब ये प्राइस फिर से ज़ीरो हो सकता है, क्योंकि अगर ऊपर गया तो जीरो हो जाएगा। फोर्टी टू थाउजेंड का ऊपर होना चाहिए मार्केट, तो ऑटोमेटिक वो जीरो हो जाएगा। अभी फोर्टी थाउजेंड फिफ्टीन में नीचे ऊपर ही चले, मतलब एट द मनी चल रहा है, तो वो जीरो भी हो सकता है, नीचे आने का नहीं, अभी साइड हो जाएगा मार्केट। तो इस तरह से देखो कोई भी स्टॉक में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं स्विंग ट्रेड में, एक बार बताऊँगा, आपका पास अगर दस हज़ार रुपया है साल में, वो दस हज़ार को ये ऑप्शन Future छोड़ो, मैं एक ही बात बता रहा हूँ वीडियो में, ये साल में अगर आपके पास टेन थाउजेंड है, टेन थाउजेंड में मैं बोलता हूँ आपका फोर्टी परसेंट कैपिटल बना सकता हूँ, थर्टी परसेंट भी बना सकता हूँ, कभी कभी सिक्सटी परसेंट भी बना सकता हूँ। सिक्सटी परसेंट किस लिए देखो यहाँ पे दिखाएंगे, चलो मैं लाइव भी दिखाता हूँ आपको सिक्सटी परसेंट कैपिटल कहाँ से होता है। देखो मैं यहाँ पे छोटा अकाउंट दिखा रहा हूँ, इसका मतलब नहीं है, जो समझा आपका अच्छा लगेगा, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या हुआ, आईटीसी देखो इसका कितना परसेंट दे रहा है, ठीक है, सिक्सटी सिक्स परसेंट, कभी eighty percent, hundred and ten percent भी, मतलब एक एक मतलब हम इन्वेस्टिंग स्विंग ट्रेडिंग अलग अलग बताता हूँ। तो आप लोग को यहाँ पे देखो कैपिटल मेरा मतलब आपको टेन थाउजेंड है तो उस टेन थाउजेंड में आपको साल में फोर्टी परसेंट भी रिटर्न आ सकता है, चाहिए fifty percent, sixty percent, hundred percent भी, टू हंड्रेड परसेंट भी। मैं ज़्यादातर आपको forty percent, thirty percent, easy twenty five percent तो वो इजी का बात है, वो छोड़ दो। मैक्सिमम आपको मार्केट में चलना है तो ओनली टेन थाउजेंड में आपको जो भी है अमाउंट आपको वन ईयर को कितना भी होने दो, पैसे तो एक रुपये भी पैसा ही पैसा होता है। तो अगर आपके पास दस हज़ार रुपया है, इसका मतलब आपके पास ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट कैपिटल होना मतलब ग्रो होना चाहिए वो एक साल में, चाहिए आप कुछ भी करो, ठीक है। मैं बताऊंगा आप स्विंग स्विंग ट्रेडिंग करें, ठीक है। स्विंग ट्रेडिंग में आपको कैपिटल फोर्टी परसेंट बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है और उसके लिए मैंने आपको खुद सपोर्ट करेंगे। आप क्या करना, कोई भी मतलब आदमी, आज को बात बता रहा हूँ, मेरे को आठ बजे के बाद टेलीग्राम चैनल में आके क्या करना, मैसेज करना, हाय हेलो ऐसा नहीं, सीधा आके चार्ट भी जाना, ठीक है, नाम बताना, उसके बाद जो प्रॉब्लम है उसको बोलना। आपको मैंने स्टॉक आप सिलेक्ट करना है स्टॉक, मैं उसको फंडामेंटली एनालाइज करेंगे, चार्ट एनालाइज करेंगे, उसके बाद मैं आपको बताएंगे क्या है, आप Buy कर सकते कि नहीं, इतना बात मैं आपको बताएंगे, किस प्राइस में एंट्री करना, किस प्राइस में एग्जिट करना, किस प्राइस में आपको स्टॉप लॉस लेना, किस स्ट्रेटजी के साथ आपको यहाँ पे चलना चाहिए। एक स्ट्रेटजी है हमारे पास, बहुत सारे स्ट्रेटजी है, आप चाहिए तो इसमें क्या कर सकते हैं, ये कलर ग्रीन स्ट्रेटजी है तो हम पेनी स्टॉक का बात ही नहीं करेंगे। अब जो मतलब प्रॉफिट कमाना तो पेनी, पेनी स्टॉक से नहीं हो जाता है, तो, तो आपको स्विंग ट्रेडिंग करना है और आपको कलर ग्रीन स्ट्रेटजी शायद एंट्री कराएंगे। और किस तरह की एंट्री, एक ही बार में पूरा पैसा नहीं लगा जाता, मैक्सिमम टेन थाउजेंड हो नहीं तो मतलब आपको जो भी है अमाउंट, ठीक है, एटलीस्ट उस कैपिटल को फोर्टी परसेंट ग्रोथ करना मेरा काम है आपको साल में, ठीक है। तो आप क्या करना, मेरे को स्टॉक बताना, मैंने उसको फंडामेंटली चेक करेंगे, चार्ट चेक करेंगे, उसका बाद अगर आपको वो स्टॉक मतलब बिजनेस मॉडल अच्छा है तो उस मैनेजमेंट अच्छा है तो मैं उस उसमें ही स्विंग ट्रेडिंग कराएंगे आपको, ठीक है। अगर पेनी स्टॉक मतलब जो वीक है उस स्टॉक में आपको मैंने कभी मतलब कलर ग्रीन स्ट्रेटजी नहीं अप्लाई कर सकता है, तो अलग-अलग स्ट्रेटजी में उसको स्टॉप लॉस भी देंगे। तो उस तरह से स्विंग ट्रेडिंग करा के मतलब आपको मैं कैपिटल में फोर्टी परसेंट ग्रोथ दे सकता हूँ, ठीक है। मैं मतलब हंड्रेड एंड टेन परसेंट मैं बोल सकता हूँ, मगर पैसा एक बार में एक स्टॉक में नहीं लगा सकता हूँ। स्ट्रेटजी है, एक में लॉस जाएगा दूसरा में उठाएगा, तो उसमें कौन सा बड़ी बात है। तो मैं ज़रूर बोलता हूँ मैं हेल्प कर सकता हूँ, प्रॉफिट मतलब कैपिटल लूज़ नहीं करा सकता हूँ आपको, ठीक है। मैं एटलीस्ट फोर्टी का एंड फिफ्टी परसेंट वो बात अलग है, अगर मैं आपको हेल्प कर सकता हूँ इतना, आप शाम मतलब शाम को आके मेरा ये टेलीग्राम लिंक है, जाके इसमें मैसेज करना मेरे को स्टॉक का, इस तरह से कोई भी स्टॉक ले रहा है तो इस तरह से आपको चार्ट भी जाना है, तो चार्ट भी जाना और स्टॉक को चार्ट भी जाए तो ऑटोमेटिक स्टॉक का नाम भी आ जाएगा, ठीक है।
यहाँ पे यहाँ पे ऐसे ऐसे बैंक तो उसके बाद मैं यहाँ पे देख के फंडामेंटली चेक करके आपको प्रॉब्लम हो रहा है किस आ, किस आ, किसमें जाके कौन सा स्ट्राइक मतलब स्ट्राइक नहीं सपोज़ यहाँ पे चल रहा है तो मैं कहाँ से बाय कराना कहाँ से स्मार्ट ट्रेडिंग घुसता तो इस तरह से देखो यहाँ पे Sell करना तो यहाँ से करना कभी भी इस प्राइस में आके Sell नहीं करना यहाँ पे बड़ा इन्वेस्टर फंसा सकता है। तो इसीलिए मैंने ये एक लेवल है ब्रेकआउट होता है इस तरह से काम नहीं होगा। प्राइस जहाँ से एंट्री कराएंगे आपको मैक्सिमम प्रॉफिट होना मतलब साल में फोर्टी परसेंट कैपिटल ग्रो करना तो यहाँ पे आना ठीक है। और खाली ग्रो कराना का नहीं आपको सीखने का है खुद से करना मैं ज़िंदगी भर आपको नहीं दे पाएंगे मतलब एटलीस्ट आपको one year two year support कर सकता हूँ मैं यहाँ पे क्योंकि मैं सपोर्टिंग करेंगे ज़रूर आप लोग को ट्रेडर बनाने का है। कितना भी आदमी हो मगर आठ बजे के बाद मैसेज करना उससे पहले मैं देखता भी नहीं। और एनालाइज करके रख देंगे उसको तीसरा दिन आपको एंट्री करना उस प्राइस में चाहिए जी टी टी ऑर्डर लगाओ ठीक है कुछ भी लगाओ चलेगा। अगर उसके साथ आपको ब्रोकर भी फ्री होना चाहिए तो मज़ा आ जाएगा। तो thank you dear my friends like and subscribe. अगर सपोर्ट होना तो आप शाम को आके चार्ट भी जाना उसके साथ नीचे जो भी मैसेज वगैरह लिख देना तो आपको सपोर्ट करेंगे ज़रूर hundred and ten percent. See you bye bye. चाहिए क्यों ना कितना भी बड़ा कैपिटल क्यों ना हो ठीक है बाय बाय सी यू.